नमस्ते छात्रों, YouTube channel India old days में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में कनिष्क के समय में जो साहित्य था उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। ये वीडियो छोटा है लेकिन एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि कनिष्क के समय में लिखे गए साहित्य और उस समय कौन-कौन विद्वान थे, इनसे संबंधित कई बार कई क्वेश्चन पूछ लेते हैं। ठीक है, तो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, अतः आप इसको ध्यान से देखिएगा। ये वीडियो देखने से पहले मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि कनिष्क के बारे में हमने काफ़ी कुछ पहले पढ़ लिया है, जैसे कनिष्क के समय में हुए युद्ध, उसकी विजय, और कनिष्क के समय में जो समाज सांस्कृतिक जीवन कैसा था उसके बारे में, कनिष्क एक शक्तिशाली शासक था उसके बारे में, उसका साम्राज्य विस्तार, ठीक है, और कुषाण वंश के बारे में भी हमने काफ़ी कुछ वीडियो बनाए हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाके और कुषाण वंश को देखिएगा। और यदि आप लोगों ने YouTube channel India old days को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आपको इतिहास से संबंधित नई नई जानकारी प्राप्त हो सके। ठीक है, और यदि हम लोगों से कुछ गलती हो गई हो या फिर हमारे वीडियो में कोई कमी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, सुझाव दे सकते हैं। ठीक है, तो देखिए पढ़ते हैं कनिष्क के समय में साहित्य। कनिष्क का काल साहित्यिक उन्नति के लिए काफ़ी प्रसिद्ध था। वह विद्या का उदार संरक्षक था तथा उसके दरबार में उच्चकोटि के विद्वान तथा दार्शनिक निवास करते थे। ऐसे विद्वानों में अश्वघोष का नाम सर्वप्रमुख आता है। वे कनिष्क के राजकवि थे। तो कनिष्क के राजकवि कौन थे? अश्वघोष। ठीक है, अब देखिएगा अश्वघोष की रचनाओं में तीन प्रमुख रचनाएं निम्नलिखित थी। कौन कौन सी? बुद्धचरित, सौंदरानंद और सारिपुत्र परिकरण। अब इनमें से जो प्रथम दो हैं कौन कौन से? बुद्धचरित और सौंदरानंद, ये तो महाकाव्य थे, तथा अंतिम जो सारिपुत्र परिकरण है यह नाटक ग्रंथ है। ठीक है, बुद्धचरित में गौतम बुद्ध के जीवन का सरल तथा सरस वर्णन मिलता है। सौंदरानंद में बुद्ध के सौतेले भाई सुंदरनंद के संन्यास ग्रहण कर का वर्णन है। यह ग्रंथ अपने पूर्ण रूप में उपलब्ध होता है। इसमें अठारह सर्ग हैं। सारिपुत्र प्रकरण, इसमें नौ अंकों का यह एक नाटक ग्रंथ है जिसमें बुद्ध के शिष्य सारिपुत्र के बौद्ध धर्म में दीक्षित होने का नाटकीय विवरण प्रस्तुत किया गया है। कवि तथा नाटककार होने के साथ साथ अश्वघोष एक महान संगीतज्ञ, कथाकार, नीतिज्ञ तथा दार्शनिक भी थे। ठीक है, अश्वघोष के अलावा माध्यमिक दर्शन के प्रसिद्ध आचार्य नागार्जुन भी कनिष्क के राजसभा में निवास करते थे। तो कनिष्क के राजदरबार में अश्वघोष थे जो सबसे महत्वपूर्ण कवि थे, और उनके बाद जैसे आचार्य नागार्जुन भी थे। इन्होंने प्रज्ञा पारमिता सूत्र की रचना की थी। ठीक है, जिसमें शून्यवाद अर्थात सापेक्षवाद का प्रतिपादन किया है। अन्य विद्वानों में पार्श्व, वसुमित्र, मातृचेट, संघरक्ष आदि के नाम उल्लेखनीय हैं। ठीक है। संघरक्ष कनिष्क के पुरोहित थे। वसुमित्र ने चतुर्थ बौद्ध संगीति की अध्यक्षता की थी। चतुर्थ बौद्ध जो बौद्ध संगीतियां हैं इनके बारे में भी हम पहले पढ़ चुके हैं, तो बौद्ध धर्म से संबंधित जो प्लेलिस्ट है उसमें देखिएगा, बौद्ध संगीति आपको मिलेगी। तो वसुमित्र ने चतुर्थ बौद्ध संगीति की अध्यक्षता की तथा त्रिपिटकों का भाष्य तैयार करने में प्रमुख रूप से योगदान दिया था। त्रिपिटकों के बारे में भी पढ़ चुके हैं। विभाषा शास्त्र की रचना का श्रेय वसुमित्र को दिया जाता है। कनिष्क के ही दरबार में आयुर्वेद के विख्यात विद्वान चरक निवास करते थे। वे कनिष्क के राजवैद्य थे। तो कनिष्क के राजवैद्य कौन थे? चरक, और ये आयुर्वेद के विख्यात विद्वान थे। इन्होंने चरक संहिता की रचना की थी। तो चरक ने किसकी रचना की? चरक संहिता की। यह औषधि शास्त्र के ऊपर प्राचीनतम रचना है। इसका अनुवाद अरबी एवं फारसी भाषाओं में किया जा चुका है। ठीक है, तो देखिएगा यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है एग्जाम की दृष्टि से। तो हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और इतिहास विषय से संबंधित नए नए वीडियो देखने के लिए आप बने रहें YouTube channel India old days पे।